हेलो दोस्तों, लाइफ आपको जब भी नॉकआउट करके नीचे गिरा दे तो आपको नीचे गिरे नहीं रहना है, हर बार वापस उठना है और फिर से लड़ना है। डायरेक्टर गौरव राणा की मैं लड़ेगा मूवी का यह डायलॉग अपने आप में ही मूवी की पूरी कहानी को बयां करता है। सत्य घटनाओं पर आधारित इस मूवी में डायरेक्टर घरेलू हिंसा से जूझते एक ऐसे युवा लड़के की कहानी को दिखाते हैं जो डोमेस्टिक वायलेंस से उपजे तनाव को कुछ कर दिखाने के जोश और जज्बे में तब्दील कर देता है। एक दुबले पतले डरपोक लड़के का बॉक्सर बनना कहीं ना कहीं अपने अंदर के गुस्से को व्यक्त करने का मजबूत जरिया बनता है। आइए हम इस मूवी की कहानी को जानते हैं। झगड़े कभी किसी के घर से जाते नहीं, लेकिन अक्सर कई घरों में उनकी छाया रह जाती है। आकाश का परिवार भी ऐसा ही है जहां प्यार और झगड़े दोनों है। वह अपनी माँ और छोटे भाई से बहुत ही प्यार करता है, पर उसके पिता की बुरी आदतें पूरे परिवार के दुख का कारण बनती है। उसके पिता के लिए शराब पीना और, और परिवार के सदस्यों के साथ बदसलूकी करना एकदम से आम बात है। अब इस माहौल से भागकर आकाश की माँ अपने दोनों बच्चों को लेकर अपने पिता के घर पहुंच जाती है, जिसके बाद से उसके पिता दोनों बच्चों की पढ़ाई का खर्चा देना बंद कर देते हैं। हालांकि आकाश की पढ़ाई में किसी तरह की अड़चन न आए, इसके लिए उसकी माँ उसे आर्मी हॉस्टल में डालने का फैसला करती है। आकाश चूँकि वहाँ जाना नहीं चाहता है, लेकिन मजबूरन माँ की बात उसे माननी पड़ती है और वह न चाहते हुए भी हॉस्टल जाता है। हॉस्टल के माहौल में खुद को एडजस्ट करना आकाश के लिए इतना आसान नहीं होता है। एक बार तो वो वहाँ से भागने की पूरी तैयारी कर लेता है, लेकिन एक लड़की जो उसकी दोस्त भी है उसके समझाने पर वह अपनी मुश्किलों से लड़ने का फैसला करता है। एंड फिर हॉस्टल में अनाउंसमेंट होता है कि एक बॉक्सिंग चैंपियनशिप होने वाली है और जो भी विद्यार्थी इसमें गोल्ड मेडल लाएगा उसे पुरस्कार स्वरूप एक लाख रुपए मिलेगा। इस बात का पता चलते ही आकाश अपने परिवार की स्थिति को सुधारने के लिए बॉक्सिंग सीखने का मन बना लेता है और एक ऐसे शख्स को अपना ट्रेनर बनाता है जिसने खुद कभी मेडल जीतने में सफलता नहीं पाई हो। अब सवाल यह उठता है कि क्या आकाश अपनी लाइफ को बदल पाएगा या नहीं? क्या वह अपनी माँ को पिता से बचा पाएगा? क्या बॉक्सिंग चैंपियनशिप अपने नाम कर पाएगा? यही सभी सवाल बेहद दिलचस्प हैं और इन्हीं सभी सवालों के जवाब इस मूवी में आपको देखने को मिलने वाले हैं। मूवी के डायरेक्टर गौरव राणा ने इस मूवी को अच्छी नीयत के साथ बनाई है, जहां किसी भी इमोशन या एक्शन को ओवर द टॉप नहीं किया गया है। मुक्केबाजी के सीन्स में कच्ची भावनाओं को कुशलता से जोड़ा गया है और यह मूवी असंभव को संभव बनाने की प्रेरणा देती है। फिल्म का संगीत विषय के अनुरूप है। मंजिल तेरी आगे खड़ी और मैं लड़ेगा फिल्म के मूड को पूरी तरह से सेट कर देती है। मूवी के हीरो आकाश प्रताप सिंह का अभिनय उनकी निरीहता से लेकर बॉक्सर बनने की जर्नी तक बांधे रखता है। उनका अनकन्वेंशनल लुक इस मूवी में उनके किरदार को मजबूती प्रदान करता है, जिसे उन्होंने पूरी ईमानदारी से निभाया है। उन्होंने डर, गुस्से और जुनून के सभी भावों को खूबसूरती से जीने का काम किया है। पिता के रूप में अश्वत्थ भट्ट और मां के किरदार में ज्योति गाम्बा भी काफ़ी जच रही हैं। बाकी के कलाकार जैसे गंधर्व दीवान और गौरी ने अपने किरदार से लोगों को बखूबी प्रभावित किया है।
अगर आप प्रेरणादायक और सरल कहानियों के शौकीन हैं तो आपके लिए यह मैं लड़ेगा मूवी काफ़ी अच्छी साबित हो सकती है। धन्यवाद।